इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि आप micromax के मोबाइल फ़ोन में आप किस आप जो है अपने किसी भी फ़ोटो को wallpaper पर कैसे लगा सकते हैं, यानी कि कैसे set कर सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको micromax मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने पर नीचे आना है और आपको यहाँ डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। फिर इसमें आपको नीचे आना है और आपको यहाँ एडवांस्ड पर क्लिक करना है। इसमें आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा wallpaper का, इस पर क्लिक करना है। इसमें आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा फोटोज का, इस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पर आपके आपके दोस्तों मोबाइल के भी फ़ोटो आ जाएंगे जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। और नहीं आते हैं तो आपको तो देखिए नीचे आपको वो सारे फोल्डर मिल जाएंगे फ़ोटो के जो कि आपके फ़ोन में होंगे। जैसे मेरा स्क्रीनशॉट में 10 फोटो है तो यहाँ पर 10 आइटम दिखा रहा है, इमेज में 15 इमेज है तो यहाँ पर ये दिखा रहा है। अब देखिए आपको जो भी फ़ोटो wallpaper में लगाना है उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। सबसे पहले उसको उसको कर लीजिए ओपन। उसके बाद जो भी फ़ोटो आपको लगाना है wallpaper में उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए, मतलब कि आप चूज कर लीजिए। और चूज कर देने के बाद आपको यहाँ देखिए एक दोस्तों जो है टिक का आइकन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर अगर आप इसे होम स्क्रीन लॉक स्क्रीन दोनों पर रखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके home home screen and lock screen पर देंगे क्लिक कर, तो ये wallpaper आपके फ़ोन में सेट हो जाएगा आपके फ़ोटो का। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे फ़ोन में हमारे फ़ोटो का wallpaper लग चुका है। तो इस तरीके से आप जो है micromax के मोबाइल फ़ोन में आप अपने किसी भी फ़ोटो को wallpaper पर लगा सकते हैं। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।